नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। लेकिन उसकी पहले आज चर्चा कर लेते हैं बिग अनाउंसमेंट की, चूंकि मैंने पहले आप लोगों से बताया था कि 5 अप्रैल को target with PS Parihar channel के द्वारा एक बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है। अनाउंसमेंट है लाइव मॉक टेस्ट का। IQarena एक प्लेटफॉर्म है जहां पर विद्यार्थी ऑनलाइन मॉक टेस्ट देते हैं एक एग्जैक्ट टाइम में। उसके साथ में target with PS Parihar YouTube channel का टाई अप हुआ है, जहां पर विद्यार्थी बहुत सारा पैसा भी जीत सकते हैं। इसमें इनाम भी रखा गया है, प्राइस भी रखी गई है। करना क्या है आपको, वैसे मैं बता दूं आप लोगों को, लिंक तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है और आप लोग डायरेक्ट भी Play Store या गूगल प्ले में जा करके सर्च कर सकते हैं IQarena। स्पेलिंग देख लीजिए, I Q A R E N A। इसको आप लोग डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करते ही आपको यहाँ पर दस रुपये मिल जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है दस रुपये और इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है, फोर पॉइंट फाइव की रेटिंग है ये देखिए यहाँ पर। और इसको एक लाख लोग जो डाउनलोड भी कर चुके हैं। जब आप यहाँ पर रजिस्टर करेंगे तो बहुत सारे आप लोगों को ऊपर पोस्टर बैनर दिखाई देंगे। वहाँ पर यूपी योद्धा, आपको पता होगा कि, कि target with PS Parihar channel के द्वारा ज़्यादातर यूपी की भर्तियों के बारे में जानकारियाँ दी जाती हैं। उत्तर प्रदेश की लगभग सभी भर्तियों में यूपी का करंट अफेयर आता है और यूपी का सर्वश्रेष्ठ जो करंट अफेयर है उसका ये मॉक टेस्ट बनाया गया। केवल पाँच सौ विद्यार्थी ही इसमें भाग ले सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर पाँच सौ स्लॉट्स भी रखी गई हैं। ये एग्जाम होगा ग्यारह तारीख का। ये एग्जाम अभी नहीं होगा, कभी भी आप नहीं दे सकते हैं। केवल ग्यारह तारीख को आप लोग देंगे, उसके बाद में सीधे अठारह तारीख को एग्जाम होगा। उत्तर प्रदेश की भर्तियों से संबंधित लगभग पाचास क्वेश्चन पूछा जाएगा यहाँ पर और दस हजार का इनाम रखा गया है। और इसमें एक विद्यार्थी को नहीं, बहुत सारे विद्यार्थियों को, लगभग लगभग सभी विद्यार्थियों को प्राइज मिलेगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, फर्स्ट रैंकर वाले को भी पच्चीस सौ रुपये, सेकंड वाले को पंद्रह सौ रुपये, थर्ड वाले को एक हज़ार रुपये, इस तरीके से तीन तीन सौ रुपये। और यहाँ इस लाइव ऑनलाइन मॉक टेस्ट को काफ़ी रोचक तरीके से बनाया गया, इंटरेस्टिंग बनाया गया है। इसमें प्राइस तो मिलेगा ही, आपको रैंक भी मिलेगी और साथ में सॉल्यूशन भी मिलेगा पूरे ऑनलाइन मॉक टेस्ट का। यहाँ पर देख सकते हैं, एक टेस्ट तो मैंने बताया आप लोगों को ग्यारह तारीख को होना है, एक अठारह को होना है, ये देखिए यहाँ पर लिखा पच्चीस तारीख को होना है, फिर दो मई को होना है। ये देखिए सबकी यहाँ पर तारीखें दिखी लिखी हुई हैं। इन तारीखों में आप लोग उसी समय में यूपी का जीएस और यूपी का करंट अफेयर ही आपको इस ऑनलाइन टेस्ट में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप लोग अगर इसको शेयर करेंगे, उसमें शेयर का ऑप्शन भी आएगा, तो आपको दस रुपये और उस पर ऐड हो जाएंगे। तो जल्दी से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। केवल पाँच सौ छात्र ही इसमें भाग ले सकते हैं और आगे चल कर के ये अलग अलग भर्तियों के नाम से भी आपको टेस्ट देखने को मिलेंगे। जैसे लेखपाल के लिए अलग से बनेगा, फिर पीसीएस के लिए अलग से बनेगा, यूपी ट्रिपल एस सी की जो भी भर्तियाँ होंगी यू और यूपी पुलिस कांस्टेबल की भर्तियाँ अलग से होंगी, उनके अलग अलग से टेस्ट जो है वो बनाए जाएंगे। लेकिन ये सभी टेस्ट जो है वो लाइव टेस्ट ही होंगे। तो जल्दी से जाकर के आप लोग उसको डाउनलोड कर लें और अपनी सीट सुरक्षित कर लें। यहाँ पर अब शुरू करते हैं आज की सूचना को। सबसे पहली जो सूचना है वो छः हज़ार एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की।
एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की परीक्षा हो चुकी है, लेकिन भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो रही है और साथ में विद्यार्थी पदों की संख्या को बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। इसको लेकर के कल धरना प्रदर्शन हुआ था लखनऊ में और यहाँ पर देख सकते हैं आर नाइन की न्यूज है। जूनियर एडेड शिक्षक अभ्यर्थियों ने छह हजार पदों पर नियुक्तियों की मांगों को लेकर के किया प्रदर्शन। ज्ञापन देने जा रहे अभ्यर्थियों को पुलिस ने रोका। सीएम आवास पर ज्ञापन देने जा रहे थे अभ्यर्थी। कल काफी देर तक हंगामा हुआ लखनऊ में। ये देख सकते हैं आप लोग विद्यार्थी पोस्टर बैनर के साथ में लखनऊ में काफी देर तक नारेबाजी की। इन विद्यार्थियों का कहना था कि जो सरकार है, जो अधिकारी है, वो जानबूझ करके भर्ती को लटका रहे हैं। परीक्षा दिए हुए काफी दिन हो चुके हैं, परिणाम भी जारी हो चुका है, लेकिन प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ रही। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा कट ऑफ अंक जारी करने के मामले में आयोग से जवाब तलब। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा 2019 2020 समीक्षा अधिकारी 2016 के कट ऑफ अंक व मार्कशीट जारी करने के मामले में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जवाब तलब किया है। कोर्ट ने इस संबंध में आयोग को एक सप्ताह का समय दिया है। मामले की सुनवाई न्यायमूर्ति सौरभ श्याम शमशेरी की खंडपीठ कर रही है। इसके पूर्व मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट के समक्ष आयोग के अधिवक्ता ने कहा कि पीसीएस 2019-2020 समीक्षाधिकारी 2016 के कट ऑफ अंक व अंकपत्र जारी हो चुके हैं। कोर्ट ने इस पर आयोग के अधिवक्ता की बहस को रिकॉर्ड पर लेने की बात की तो आयोग के अधिवक्ता ने कहा कि अभी इसे रिकॉर्ड पर न लिया जाए। लोक सेवा आयोग कट ऑफ अंक जारी नहीं करता है, मार्कशीट जारी नहीं करता है। इसको लेकर के बहुत सारी समस्याएं सरकार सुनती नहीं है, आयोग सुनता नहीं है। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की यूपी ट्रिपल एस सी की बहुत सारी भर्तियां लंबित हैं। इसको लेकर के कल विद्यार्थी मुख्यमंत्री आवास पर भी गए थे और विद्यार्थी जो है समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव उनके पास भी गए थे। सात अप्रैल को इन विद्यार्थियों को फिर से बुलाया गया है समाजवादी पार्टी के कार्यालय में और हो सकता है कि सात अप्रैल को समाजवादी पार्टी की तरफ से एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाए कि यूपी ट्रिपल एस सी से कितने छात्र प्रभावित रहे हैं और यूपी ट्रिपल एस सी की क्या क्या समस्याएं हैं, सरकार इन समस्याओं को क्यों नहीं दूर कर रही है। वहीं पर सोशल मीडिया के माध्यम से विद्यार्थी प्रयास कर रहे हैं। देख सकते हैं आप लोग युवा हल्ला बोल और कोई अभिषेक है कि यूपी ट्रिपल एस सी का परीक्षा कैलेंडर जारी करो, लेखपाल भर्ती को शीघ्र पूरा करो, लोअर पीसीएस मेंस का विज्ञापन जारी करो। उत्तर प्रदेश में ज्यादातर भर्ती बोर्डों का यही हाल है और इसीलिए विद्यार्थी निराश हैं। आज के समाचार पत्र में जो अगली सूचना है वो है भरवारी में प्रतियोगी छात्र ने फांसी लगा करके की खुदकुशी। पिछले कुछ दिनों से उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर इस तरीके की सूचनाएं आ रही हैं। छात्र निराश, छात्र ऐसा कदम बिल्कुल कतई ना उठाएं। किसी भी समस्या का हल आत्महत्या तो कतई नहीं हो सकता है। और यहाँ पर लिखा है नगर पालिका परिषद भरवारी के नेहरू नगर मोहल्ले में रविवार रात प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता न मिलने से परेशान छात्र ने घर में फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली है। पुलिस को छात्र द्वारा लिखा गया सुसाइड नोट भी मिला है और जिसमें उसने अपने अवसाद का जिक्र किया है। बहुत सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। लिखा कि उनके छह बेटियों व इकलौता बेटा राहुल चौबीस साल का है। राहुल की पांच बहनों की शादी हो चुकी थी। घर में वह बड़ी बहन सुनीता के साथ अकेला रहता था। सुनीता के मुताबिक राहुल प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहा था। वहीं पर इन सब इन सभी समस्याओं को लेकर के प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति की तरफ से यहाँ पर लिखा हुआ है, प्रतियोगी मांग रहे हैं युवा छात्र आयोग भर्ती परीक्षाओं को समयबद्ध। आप लोग वीडियो को आजकल लाइक भी नहीं कर रहे हैं, शेयर भी नहीं करते, तो वीडियो वीडियो को लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें। और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो आप लोग सब्सक्राइब अवश्य कर लें।
लिखा, पूरा कराने प्रतियोगियों की समस्याओं को त्वरित निस्तारण कराने को लेकर के युवा छात्र आयोग की मांग मुखर होने लगी है। प्रदेश में योगी सरकार के दोबारा काबिज होने पर प्रतियोगियों को भरोसा है कि उनकी मांग पूरा करने की दिशा में प्रभावी कदम उठाया जाए। विद्यार्थियों ने कहा कि एक पत्र भेजा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, केंद्रीय मंत्री अमित शाह को और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को, और उस सामूहिक पत्र में विद्यार्थियों ने यह कहा कि जिस तरीके से एस सी, एस टी आयोग, महिला आयोग इत्यादि, मानवाधिकार आयोग इत्यादि बनाए गए हैं, उसी तरीके से प्रतियोगी छात्रों की समस्याओं को लेकर के एक आयोग होना चाहिए, जहां पर विद्यार्थी बताएं कि उनके साथ में क्या अनियमितता हो रही है, भर्ती बोर्ड उनके साथ में क्या कर रहे हैं, भर्तियां पूरी नहीं हो रही, पेपर आउट हो रहे हैं, आरक्षण नहीं दिया जा रहा है, और इससे होगा ये कि विद्यार्थियों को बार बार कोर्ट नहीं जाना होगा। अगली सूचना यूपीटीईटी को लेकर के है। लिखा है कि यूपीटीईटी का परिणाम जल्द जारी हो सकता है और यूपीटीईटी 2021 परीक्षा परिणामों का इंतजार कर रहे उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी 2021 की घोषणा इसी सप्ताह की जाने की पूरी पूरी उम्मीद है और ये सब बातें यहाँ पर लिखा लिखा है कि उत्तर प्रदेश टीईटी आयोजित करने वाले परीक्षा नियामक पक्ष प्राधिकारी प्रयागराज उत्तर प्रदेश द्वारा यूपी टीईटी रिजल्ट 2022 को घोषित की जाने की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और उम्मीद जताई जा रही है कि बहुत जल्दी इसका जो परिणाम है वो घोषित किया जा सकता है। वहीं अमर उजाला के मुताबिक उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती का जो परिणाम है वो भी बहुत जल्द जारी हो सकता है। कल इस केस की सुनवाई भी होनी हुई थी, आप लोग देख सकते हैं। इसके बारे में मैंने कल वीडियो भी बनाया था और आप लोगों से कहा था कि कहीं ना कहीं ये भी एक कारण था जिसकी वजह से दरोगा भर्ती का परिणाम वो जारी नहीं किया जा रहा था। विद्यार्थियों की आपत्ति थी इस भर्ती की परीक्षा को लेकर के, परिणाम को लेकर के। विद्यार्थियों ने कहा था कि इसमें बहुत ज़्यादा धांधली हुई है, लेकिन विद्यार्थियों के पास पुख्ता साक्ष्य नहीं थे, जिसकी वजह से जो एक केस था वो खारिज कर दिया गया है। और चर्चा है कि अब बहुत जल्दी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती के जो परिणाम है वो जारी कर दिया जाएगा। पहले इसकी आंसर की आएगी, उसके बाद में इसका जो परिणाम है वो जारी हो जाएगा। तो ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।